आज की इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कैसे आप एक करोड़ रुपए, जी हाँ बिल्कुल एक करोड़ रुपए जीत सकते हो, वो भी dream 11 एप्लीकेशन से। Dream 11 ऐप से आप कैसे एक करोड़ रुपए जीत सकते हो और क्या उस ऐप में आपको जाके करना पड़ेगा, कैसे यूज़ करना है और क्या है Dream 11, सब डिटेल्स आपको मिलेंगी फ़ोन में। फ़ोन में ले जाके आपको स्टेप बाय स्टेप सब समझाएंगे और बताएंगे कि Dream 11 कैसे मौका दे रहा है आपको एक करोड़ रुपए जीतने का, वो भी डेली, हर रोज़ आप एक करोड़ रुपए तक जीत सकते हो। और अब चलते हैं फ़ोन के अंदर और आपको दिखाते हैं, समझाते हैं कि Dream 11 एप्लीकेशन है क्या और कैसे आप वहां से अर्निंग कर सकते हो और एक करोड़ रुपए तक डेली वहां से जीत सकते हो। तो चलिए चलते हैं फ़ोन में।
आज आपको बताने वाले हैं कि Dream 11 से आप कैसे 1 करोड़ रुपए तक बना सकते हो, जीत सकते हो, वो भी हर रोज़। जी हाँ, बिल्कुल सही बात हो रही है यहाँ पे। Dream 11 एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो आपको हर रोज़ मौका देता है 1 करोड़ रुपए तक जीतने का। अब वो कैसे देता है, इस ऐप में आपको क्या करना पड़ेगा 1 करोड़ जीतने के लिए, सब डिटेल्स मिलेंगी Dream 11 को लेके। आपने Dream 11 का नाम बहुत सुना होगा। तो ये एप्लीकेशन आपको दिख रही है होम पेज पे और हम इसको कर लेते हैं ओपन। तो यहाँ पे ना होता क्या है कि फैंटेसी क्रिकेट भी खेला जाता है, ठीक है। अपनी टीम बना के आप अपनी टीम बना के खेल सकते हो। और जो यहाँ पे कॉन्टेस्ट होते हैं ना, वो सबसे बड़ा कॉन्टेस्ट होता है 1 करोड़ रुपए तक का। जितने भी मैचेस होते हैं, क्रिकेट मैच हो गए, ऊपर आप देख सकते हो फुटबॉल के मैच मैचेस भी हो गए, उनको उनकी भी टीम बना सकते हो। बास्केटबॉल मैच हो गए, बेसबॉल मैच हो गए और हैंडबॉल मैच हो गए, ठीक है। ये सब मैचेस हैं यहाँ पे। और आपको मैं एक टीम बना के भी दिखाऊंगा कैसे आपको यहाँ पे टीम बनानी है। अगर आप क्रिकेट की नॉलेज अच्छी रखते हो तो कैसे आप यहाँ पे टीम बना सकते हो। अगर क्रिकेट की नॉलेज नहीं भी है तो आप शुरू शुरू में जो डेमो है वो डेमो फ्री में आप टीम बना सकते हो और खेल के देख सकते हो। और धीरे धीरे जब आप फ्री डेमो जब खेलोगे तो आपको समझ आने लग जाएगा कैसे क्या सब कुछ इस ऐप में है और क्या क्या करना है, और फिर आप कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट कर सकते हो। तो जैसे कि आप देख सकते हो, इंडिया और इंग्लैंड का आज मैच है शाम को 7 बजे।
तो यहाँ पे फाइनल मैच है आज और मेगा कॉन्टेस्ट आप देख सकते हो यहाँ पे 18 करोड़ रुपए का है, सबसे बड़ा कॉन्टेस्ट, और इसकी ज्वाइनिंग फ़ीस है 49 रुपीज़। अब ये कॉन्टेस्ट है क्या, मैं आपको समझा देता हूँ। 18 करोड़ रुपए वाला भी है, नीचे 3 करोड़ का भी है, 1 करोड़ का भी है, और भी बहुत सारे कॉन्टेस्ट हैं, ठीक है। आप सब में अपनी अपनी टीम्स बना के यहाँ पे पार्टिसिपेट कर सकते हो। तो टीम बनाने के लिए करना क्या पड़ेगा, यहाँ पे जो 49 रुपीज़ लिखा है ना, इस पर क्लिक करेंगे हम, और नीचे जो क्रिएट टीम लिखा है इस पर भी क्लिक करके टीम बना सकते हैं। लेकिन जिस कॉन्टेस्ट में हमने पार्टिसिपेट करना है उसकी जो फीस है उस पर क्लिक करेंगे। जैसे ही मैंने 49 पे क्लिक किया तो यहाँ पे इंडिया और इंग्लैंड की टीम्स आ गई हैं, ठीक है। अब यहाँ पे आपको अपने 11 प्लेयर सिलेक्ट करने हैं, आपको अपनी खुद की टीम बनानी है। होता क्या है कि आप जो प्लेयर सिलेक्ट करते हो उनको मिलते हैं पॉइंट्स। ऑन फील्ड जैसा वो परफॉर्म करेंगे, जैसी परफॉर्मेंस उनकी होगी मैच के दौरान। मान लो यहाँ पे किसी प्लेयर को हमने चूज़ किया, यहाँ पे हमने एल राहुल को, के एल राहुल को चूज़ किया और के एल राहुल ने बहुत अच्छे रन स्कोर किए, तो आपको, और आपने के एल राहुल को बना रखा है कैप्टन, तो आपको अच्छे पॉइंट्स तो मिलेंगे ही, साथ में डबल पॉइंट्स मिलेंगे। कैप्टन और वाइस कैप्टन का भी खेल होता है, वो भी आपको समझाऊंगा। यहाँ पे आप देख सकते हो सिलेक्ट 1 से लेके 4 तक विकेट कीपर्स, 1 से लेके 4 तक विकेट कीपर सिलेक्ट कर सकते हो। तो 1 से लेके 4 तक विकेट कीपर सिलेक्ट करने हैं हम हमें। आप एक भी कर सकते हो, 4 भी कर सकते हो, डिपेंड करता है आपको कैसी टीम बनानी है, ठीक है। टीम हमेशा वैसी बनाओ, जब भी टीम बनाओ आपको ऐसे 11 प्लेयर सिलेक्ट करने हैं। टोटल 22 प्लेयर्स होते हैं दो टीम्स में, और दोनों की बारी बारी में पारी आती है, ठीक है, मतलब। और जब भी आप टीम बनाओ तो 11 ऐसे प्लेयर सिलेक्ट करने हैं जो आपको लगे कि ये अच्छे पॉइंट्स देंगे, आपको अच्छा स्कोर करेंगे, अच्छी विकेट लेंगे, अच्छे रन बनाएंगे, उन्हीं प्लेयर को आपको सिलेक्ट करना है। ये नहीं कि कोई भी सिलेक्ट कर लिया, सोच समझ के टीम बनाए, ठीक है। और थोड़ा प्लेयर का पहले के जो मैचेस में क्या परफॉर्मेंस रहा है, बॉलर का क्या परफॉर्मेंस रहा है, ये चीज़ें भी आपको नोट डाउन करनी चाहिए, ठीक है, आपको पता होना चाहिए। तो यहाँ पे हम एक विकेट कीपर को सिलेक्ट कर लेते हैं, के एल राहुल को हम यहाँ पे सिलेक्ट कर लेते हैं। तो हमने एक विकेट कीपर सिलेक्ट कर लिया। अब अगला ऑप्शन है बैट, बैट्समैन सिलेक्ट कर सकते हो 3 से लेके 6 तक।
तो यहाँ पे मैं आपको रेकमेंड करूँगा कि आप जो बैट्समैन है वो तीन ही सिलेक्ट करना, ठीक है। जो टीम का बैलेंस है ना वो बन जाएगा। और यहाँ पे हम बैट्समैन सिलेक्ट कर लेते हैं। मैं आपको टीम बनाने के लिए समझा रहा हूँ कि कैसे टीम बनती है। यहाँ पे आप तीन प्लेयर सिलेक्ट कर सकते हो जो भी आपको करने हैं, ठीक है। तीन प्लेयर सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे अगला ऑप्शन है ऑलराउंडर का। यहाँ पे एक से लेके चार तक आप ऑलराउंडर सिलेक्ट कर सकते हो। तो ऑलराउंडर सिलेक्ट कर लेते हैं हम। यहाँ पे तीन ही ऑलराउंडर हम सिलेक्ट करेंगे, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन है बॉलिंग का। देखो किसी भी मैच में ना बॉलर्स का बहुत अच्छा रोल होता है, एक अहम रोल होता है, क्योंकि जब वो विकेट लेते हैं तो अगर आपने कैप्टन वाइस कैप्टन में से किसी एक बॉलर को बनाया है कैप्टन या वाइस कैप्टन, अगर वो विकेट ले लेते हैं, अच्छे तीन चार विकेट भी ले लेते हैं एक मैच में, तो आपको अच्छे पॉइंट्स मिल जाते हैं। तो यहाँ पे हम चार बॉलर सिलेक्ट करेंगे। तो चार बॉलर सिलेक्ट करने के बाद हमारी टीम जो है वो यहाँ पे रेडी है। तो टीम बिल्कुल तैयार है। और अब जो मेन रोल होता है, जब भी हम टीम सिलेक्ट कर लेते हैं उसके बाद सबसे ज़रूरी चीज़ होती है कैप्टन और वाइस कैप्टन। आप इन अपनी टीम में से एक प्लेयर को कैप्टन बना सकते हो और एक को वाइस कैप्टन। अब कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाना ज़रूरी क्यों है? देखो कैप्टन, जिस प्लेयर को आप कैप्टन बनाओगे, मान लो केएल राहुल को आपने कैप्टन बनाया और केएल राहुल ने हंड्रेड स्कोर कर लिया मैच में, तो हंड्रेड पॉइंट्स जो आपको मिलेंगे ना, जितना भी वो रन स्कोर करेगा उसके डबल पॉइंट्स मिलेंगे, क्योंकि आपने उसको कैप्टन बनाया। कैप्टन को हमेशा डबल पॉइंट्स मिलते हैं अगर वो अच्छा स्कोर करता है तो। जितना भी स्कोर करेगा, जितने पॉइंट्स बनते हैं उसके डबल आपको मिलेंगे, क्योंकि उसने, क्योंकि आपने उसको कैप्टन बनाया है। ठीक है, आप देख सकते हो डबल पॉइंट्स और वाइस कैप्टन 1.5, और वाइस कैप्टन को भी अच्छे पॉइंट्स मिलते हैं। तो कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाना बहुत ज़रूरी है। जब भी टीम बना लो तो एक प्लेयर को कैप्टन बनाओ, एक को वाइस कैप्टन बनाओ, सोच समझ के, चाहे वो बॉलर हो या बैट्समैन हो या ऑलराउंडर हो, जो भी हो। तो हम यहाँ पे एक को कैप्टन बनाएंगे और एक को हम बनाएंगे वाइस कैप्टन। तो कैप्टन और वाइस कैप्टन का सिलेक्शन करने के बाद नीचे आप देख सकते हो सेव टीम, सेव टीम पे क्लिक कर देंगे हम।
और सेव टीम क्लिक पे क्लिक करने के बाद आप देख सकते हो यहाँ पे आपको फोर्टी नाइन रुपीज़ की ज्वाइनिंग फ़ीस आपको देनी पड़ेगी। उसके बाद आप इस कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट कर सकते हो। और जब आपकी टीम बन जाएगी ना तो यहाँ पे आपके ऊपर माई कॉन्टेस्ट में आपका कॉन्टेस्ट दिखने लग जाएगा, आपने ज्वाइन कर लिया है। और माई टीम्स में आपको टीम्स दिखने लग जाएंगी, जो अभी आपने टीम बनाई है ना वो आपको टीम दिखने लग जाएगी। आप यहाँ पे ग्यारह टीम बना सकते हो, ठीक है, अलग-अलग टीम। और यहाँ पे जिसकी Rank 1 आती है, आप मैं आपको बता देता हूँ Rank 1, तो इस कॉन्टेस्ट में ना जिसकी Rank 1 आती है, आप देख सकते हो Rank 1 वाले को मिलता है एक करोड़ रुपया, जिसकी रैंक 2 आती है उसको पंद्रह लाख मिलते हैं, जिसकी रैंक 3 आती है उसको नाइन पॉइंट फाइव लाख है। ऐसे ही फोर फाइव सिक्स ऐसे ही आप देख सकते हो। अगर आप तीस हज़ार से नीचे की रैंक भी ले आते हो ना, या इकतीस, आप देख सकते हो जितनी ये रैंक यहाँ पे दिखाई जा रही है, अगर आप फोर्टी नाइन रुपीज़ लगाते भी हो तो आपको फोर्टी नाइन रुपीज़ तो वापस मिल ही जाएंगे, और भी आपको फालतू मिल सकते हैं सौ दो सौ, ठीक है। तो आपके जो फोर्टी नाइन रुपीज़ हैं वो वेस्ट नहीं जाएंगे, वो भी आपको वापस मिल जाएंगे। उसी से आप फिर दोबारा टीम बना सकते हो अगले मैच में। तो ये है पूरा रैंक सिस्टम। और Rank 1 कैसे लेके आनी है इस पे मैंने एक ऑलरेडी वीडियो बनाया, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप उस वीडियो को भी वॉच कर लेना। और आप देख सकते हो यहाँ लीड, तो यहाँ पे लोगों ने ग्यारह ग्यारह टीम भी बना रखी है, लोग ग्यारह ग्यारह टीम बना के भी खेलते हैं। तो अठारह करोड़ रुपए का ये अ, मेगा कॉन्टेस्ट चल रहा है और Dream11 आपको दे रहा है एक करोड़ रुपए तक जीतने का मौका। जब आप Rank 1 ले आओगे तो आपको एक करोड़ रुपया मिल जाएगा। और ये है Dream11 प्लेटफॉर्म जिस पे आप मेगा कॉन्टेस्ट चलते रहते हैं। और जब आईपीएल आता है ना, अभी अप्रैल में आईपीएल भी स्टार्ट होने वाला है, तब तो हर रोज़ एक करोड़ का आपको कॉन्टेस्ट देखने को मिल जाएगा। तो आईपीएल के टाइम भी आप अच्छा टीम बना के यहाँ से अर्निंग कर सकते हो। एक, एक अर्निंग ऐप की तरह ही है Dream11. और तो कैसे आपको टीम बनानी है, कैसे यहाँ से अर्निंग करनी है, आई होप आपको सब कुछ समझ आ गया होगा। तो अगर कोई भी क्वेश्चन है आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हो, हमें Instagram पे फॉलो कर सकते हो और कमेंट बॉक्स में कमेंट भी कर सकते हो, वीडियो को लाइक शेयर कर सकते हो और साथ में चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना और बेल आइकन भी प्रेस कर लेना ताकि आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें और ऐसे ही अर्निंग ऐप्स आपको देखने को मिलते रहें जिससे आप अच्छी अर्निंग कर पाएँ। तो बस आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।